Hello friends, welcome back to my channel. हम अक्सर लौकी छील के उनके छिलकों को डस्टबिन में फेंक देते हैं, तो अगर आप भी ऐसा कर रहे हैं तो ये वीडियो खास आपके लिए है। लौकी के छिलके लौकी से भी ज़्यादा सेहतमंद होते हैं क्योंकि इनमें विटामिन और मिनरल्स लौकी से ज़्यादा पाया जाता है। आज के इस वीडियो में हम इन्हीं लौकी के छिलकों को यूज़ करने वाले हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर करिएगा और चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए हमें चाहिए लौकी के छिलके। आप चाहे लौकी हार्ड हो या फिर सॉफ्ट, दोनों तरह के छिलकों का यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले इन्हें छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लेना है जिससे ये जल्दी पक जाएंगे। अब एक बर्तन में तेल गरम करेंगे। मैं यहाँ पे मस्टर्ड ऑयल यूज़ कर रही हूँ, आप जो भी तेल इस्तेमाल करते हैं वो ले सकते हैं। तेल जब गरम हो जाएगा तो उसमें डाल देंगे जीरा, कटा हुआ प्याज और साथ ही हरी मिर्च। प्याज को हम थोड़ी देर के लिए पका लेंगे। यहाँ पर प्याज को जलाना नहीं है। जब ये पक जाएगा तो हम इसमें डाल देंगे कटे हुए लौकी के छिलके। अब इन छिलकों को लगभग एक मिनट के लिए अच्छे से फ्राई कर लेंगे। गैस की फ्लेम को हम यहाँ पर एकदम स्लो कर देंगे। अब इसमें हम डाल देते हैं कुछ मसाले। तो मैं इसमें डाल रही हूँ हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, नमक अपने टेस्ट के हिसाब से यहाँ पे थोड़ा कम डालिएगा, लाल मिर्च पाउडर और गरम मसाला। ये खाने में बहुत ही टेस्टी बनते हैं। तो अगर इस बार आप लौकी लेके आ रहे हैं तो उनके छिलकों को मत फेंकिएगा, एक बार बना के ज़रूर देखिए, आपको बहुत पसंद आएगी। तो इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिलाने के बाद हम इसे ढक देंगे और लगभग दो से पाँच मिनट के लिए इसे पकने देंगे। अगर आपकी लौकी हार्ड है तो उसके छिलकों को पकने में थोड़ा टाइम लगेगा, तो टाइम आपको यहाँ पर कम ज़्यादा लग सकता है। तीन मिनट में ही ये अच्छे से पक गए हैं। आप चम्मच से कट करके इनको देख सकते हैं। तो चलिए अब इन्हें सर्व कर लेते हैं। आप इसे रोटी या पराठे के साथ सर्व कर सकते हैं। पकने के बाद आप इसमें आमचूर पाउडर डाल सकते हैं या फिर सर्व करने के टाइम इसमें नींबू का रस डाल सकते हैं। दोनों का ही टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो तैयार है हमारे गर्मा गर्म लौकी के छिलकों की सब्जी। तो दोस्तों, कैसा लगा आपको आज का ये वीडियो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और अगर अच्छा लगा हो तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करिएगा। फिर मिलती हूँ एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। Bye bye.